नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। जो इस बार खबर निकल कर आई है वो आई है north korea, south Korea और बीच में घुस गए हैं अमेरिका। अमेरिका ने अपने मित्र साउथ कोरिया को धोखा दिया और इसके बाद लगा हुआ है क्वेश्चन मार्क, क्योंकि ये क्वेश्चन मार्क जो है आप सेशन के एंड में कमेंट कर कर जरूर बताइए कि क्या वाकई में साउथ कोरिया को धोखा दिया गया है अमेरिका के द्वारा। तो थोड़ा सा किरदारों का अगर परिचय हम कर लें तो आप इनको बहुत भली भांति परिचित होंगे। ये हैं north korea के तानाशाह किम जोंग उन और ये ये हैं वही अंकल अमेरिका वाले जिनका नाम है जो बाइडन। और ये हैं, ये जो हैं इन इनसे आप शायद परिचित ना हों, ये हैं साउथ कोरिया के राष्ट्रपति यून। इनके अब दोस्ती किन किन के बीच में है? साउथ कोरिया और अमेरिका के बीच में दोस्ती है बहुत पुरानी। क्या है दोस्ती का इतिहास, चर्चा करेंगे पूरी तरह से। और ये जो भैया हैं जिनको आप पूरी तरह से परिचित होंगे, ये हैं north korea के तानाशाह जो कि हमला करते रहते हैं। इनकी जो हरकतें हैं आज इस सेशन के अंदर आपको पूरी तरह से बताई जाएंगी कि किस प्रकार से ये अपना न्यू ईयर वगैरह मनाते हैं और साउथ कोरिया जो है क्यों इनसे इतना डरा हुआ रहता है। और साउथ कोरिया और और north korea और साउथ कोरिया की कहानी के साथ साथ जो धोखा देने की कहानी है वो किस प्रकार से आई है उसकी भी चर्चा करेंगे। बने रहिए वीडियो के लास्ट तक। और अगर चैनल पर नए हैं तो परिवार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सब्सक्राइब का बटन दबाकर औपचारिकताएं पूरी करना बिल्कुल ना भूलें। आज जिस बात की हम चर्चा करेंगे वो निकल कर आई है एक सवाल से। वो सवाल जो है पूछा गया था अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन से एक पत्रकार के द्वारा। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन से एक पत्रकार ने सवाल पूछा था कि क्या अमेरिका और South Korea, U S and South Korea जो हैं वो एक न्यूक्लियर युद्धाभ्यास यानी कि परमाणु युद्धाभ्यास करना करने वाले हैं। तो उसके जवाब में ये भैया जो हैं, अंकल जो हैं, ये सीधे सीधे बोले नो, नहीं, मतलब अमेरिका और साउथ कोरिया किसी प्रकार का युद्धाभ्यास नहीं करने वाले हैं। अब जो बात बोली गई नो, या फिर ये प्रश्न जो पूछा गया, ये प्रश्न पूछा क्यों गया? तो ये जो भैया हैं कौन से वाले, साउथ कोरिया वाले, इनके द्वारा एक अपने देश के अंदर एक बात बोली गई थी कि हम अमेरिका के इतने अच्छे दोस्त हैं, और इन्होंने जो है प्रेस के अंदर ये बात पूरी तरह से ऐलान कर दिया था। क्या ऐलान किया था कि हम और अमेरिका, मतलब साउथ कोरिया और अमेरिका मिलकर एक जो है US मिलकर एक जो है न्यूक्लियर एक्सरसाइज, वॉर एक्सरसाइज करने वाले हैं, परमाणु युद्धाभ्यास करने वाले हैं। जब इनके बाद इनके द्वारा पहले ये बात बोली गई तो अंतर्राष्ट्रीय पत्रकार आप देख सकते हैं कि कितना जो है पूरी दोनों देशों को या फिर पूरी दुनिया में किस प्रकार से लड़ाई कराने का कार्य किया जाता है। हालांकि हम अगर अपने देश के पत्रकारों की बात करें तो हमारे देश के पत्रकार जो हैं बी जे पी और कांग्रेस के अंदर ही उलझे हुए रहते हैं, हिंदू मुस्लिम के अंदर ही पूरी तरह से उलझे रहते हैं, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय पत्रकारों की वैल्यू जो है अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर देखी जाती है। तो इनके जो बात बोली गई थी, उसी को पूछने जो है अमेरिका पहुंच गए एक पत्रकार। इनके देश से उठकर सीधे सीधे अमेरिका पहुंच गए और इनसे जो है बात पूछ डाली, जिसके जवाब में इन्होंने बोल दिया नो। अब खेला जो है वो यहीं पर हो गया पूरा का पूरा का पूरा। अब क्या खेला हुआ इसकी एक थोड़ी सी जानकारी तो हमने ले ली, अब चलते हैं पूरे विस्तार पूर्वक कि क्या है। किरदार परिचय के माध्यम से अगर हम मैप के माध्यम से देख लें कि कहाँ की हम बात कर रहे हैं, तो यहाँ आप देखते हैं north korea और ये देखते हैं आप साउथ कोरिया। अब जो कहानी है वो इनके इतिहास से जुड़ी हुई है कि इन दोनों के बीच में जो दुश्मनी है north korea और साउथ कोरिया के बीच में, वो कब की है, क्यों है। और साथ में यहाँ आप देखते हैं जापान। साउथ कोरिया जो है वो अमेरिका का दोस्त है, अपनी सेना बहुत कम रखता है और साउथ कोरिया के अंदर अमेरिका के लगभग सोलह ठिकाने हैं। अमेरिका की सेना के सोलह ठिकाने साउथ कोरिया के अंदर, मतलब आप समझ सकते हैं किसी देश के अंदर पूरी तरह से अमेरिका की सेना रहती है। और north korea north korea को शायद डरना चाहिए कि यहाँ बड़ी मात्रा में अमेरिकी सैनिक रहते हैं, लेकिन डरना तो दूर, ये आए दिन मिसाइल की परीक्षण लगातार करता रहता है। और दूसरा देश है यहाँ देख रहे हैं आप जापान। जापान का भी हाल यही है कि अमेरिका जो है यहाँ पर पूरी तरह से रहता है। और आज के सेशन के एंड में आप शायद एक बात और कंक्लूड कर पाएँ कि अमेरिका से जिस देश की दोस्ती हो गई वो शायद आगे चलकर हमेशा पछताया ही है, या फिर अमेरिका ने जिससे अपनी दोस्ती की है उसको हमेशा नुकसान के अंदर डाला है। क्योंकि बात हो रही है साउथ कोरिया की, साउथ कोरिया से पहले जापान की। जापान बोला कि हम अपना रक्षा बजट बढ़ा रहे हैं, रक्षा बजट जो है बढ़ा रहे हैं, अपनी सेना को बढ़ाएंगे, न्यूक्लियर वेपन डेवलप करेंगे। और ऐसी ही बात बोली गई है साउथ कोरिया के अंदर कि अपना जो है हम भी न्यूक्लियर वेपन डेवलप करेंगे, क्योंकि अमेरिका के ऊपर हमें अब जो है थोड़ा सा भरोसा कम हो गया है या फिर भरोसा नहीं रहा है। अब ये भरोसे की कहानी कहाँ से शुरू होती है उसकी थोड़ी सी करते हैं चर्चा। तो बात है ये वर्ल्ड वॉर टू की। वर्ल्ड वॉर टू के अंदर जापान जो देश है इसका कब्जा हुआ करता था इस पूरे पूरे के पूरे दोनों देशों के ऊपर। अब दोनों देशों की क्या कहानी है, तो यहाँ से लेकर जो आप पूरा पार्ट देख रख देख रख देख रहे हैं north korea और साउथ कोरिया को, इसको वर्तमान में बोला जाता है korean penensula. Korean penensula मतलब कोरिया का जो प्रायद्वीप है इसको ये बोला जाता है, या फिर अभी भी इसको बोला जाता है। अब ये जो पार्ट था इसके ऊपर पहले जापान का कब्जा हुआ करता था विश्व युद्ध के अंदर। जापान जो है पूरी तरह से दुनिया के अंदर जर्मनी के साथ मिलकर तबाही मचा रहा था, जिसको कि दूसरी दूसरी दुनिया इनको बोला जाता था, मतलब दूसरे जो पार्टी थे वर्ल्ड वॉर के अंदर वो ये थे। तो जापान के द्वारा तबाही मचाई जा रही थी और चाइना के ऊपर भी कब्जा हुआ करता था जापान का, और north korea और इसके ऊपर भी दोनों पेनिनसुला के ऊपर कब्जा हुआ करता था। ऐसे में विश्व युद्ध जब उन्नीस सौ पैंतालीस के अंदर खत्म हुआ तो उन्नीस सौ पैंतालीस के अंदर जीता कौन? जीतने वाली जो पार्टी रही वो रही अमेरिका वाली पार्टी। जो देश शामिल थे वो थे America, Russia, America Russia Russia मतलब रसिया यहाँ लिखना ठीक नहीं होगा, US U S S R, एक US और दूसरा यू एस एस आर मतलब सोवियत संघ, जिसका कि रसिया एक देश हुआ करता था। उस समय पंद्रह देशों से मिलकर एक संगठन ये बना हुआ था, जो कि उन्नीस सौ इक्यानवे में पंद्रह देशों में ये टूट गया था। तो यू एस एस आर जीता। तीसरा जो देश था वो था यू के, यू के जीत के अंदर शामिल था। और चौथा देश था फ्रांस, फ्रांस जो है जीत के। ये चारों देश जो हैं वो जीतने वाले देशों में अग्रणी देश की भूमिका निभाते थे। और जो हारने वाले देश थे वो कौन थे? वो था जर्मनी, जर्मनी प्लस जापान।
जर्मनी और जापान जो है हार गए। अब जर्मनी और जापान हारने के बाद जो ये पार्ट था इसको जो है कब्जा मुक्त करा लिया गया, जापान को जो है ये आज़ाद करना पड़ा, जापान से ये हो गया आज़ाद। अब जो पार्ट आज़ाद हुआ है तो जो जीतने वाले देश थे, जीतने वाले देशों के अंदर प्रमुख जो पावर्स थी वो थी US यानी कि अमेरिका और दूसरी यू एस एस आर। अब जो जीते और जीता हुआ हिस्सा है इसका होना था बंटवारा। अब इसका बंटवारा किसके बीच में होना था, तो अमेरिका और यू एस एस आर के बीच में इनका होना था बंटवारा। अब बंटवारे के अंदर क्या हुआ, एक खींची गई लाइन जिसको कि अड़तीस डिग्री पैरेलल लाइन बोला जाता है, जो कि यहाँ से आप देख सकते हैं। ये बंटवारा कर दिया जाता है north korea और साउथ कोरिया का। थोड़ी सी चर्चा करते हैं इनकी विचारधाराओं के ऊपर। अमेरिका और यू एस एस आर की विचारधाराओं की लड़ाई थी। विचारधाराओं की लड़ाई कैसे कि अमेरिका जो है वो एक कैपिटलिस्ट कंट्री था। कैपिटलिस्ट मतलब पूंजीवादी देश हुआ करता था, इनकी विचारधारा पूंजीवादी हुआ करती थी। और रूस या फिर U S S R U S R U S S R जो है वो साम्यवादी विचारधारा रखने वाला देश था। तो रूस के प्रभाव में आया ये ऊपर वाला north korea जो कि साम्यवादी विचारधारा से युक्त था, और नीचे आया साउथ कोरिया जो कि था पूंजीवादी विचारधारा से युक्त। साउथ कोरिया इसी वजह से आज तमाम डेवलप्ड देशों के अंदर हमें देखने को मिलता है। जो बड़ी टॉप मोस्ट कंपनियां हैं, जैसे कि किया की गाड़ी हम देखते हैं वो साउथ कोरिया की कंपनी है, सैमसंग देखते हैं सैमसंग साउथ कोरिया की कंपनी है, और अगर बात करें हुंडई की, हुंडई साउथ कोरिया की कंपनी है, एल जी की बात करें तो एल जी जैसी कंपनियां साउथ कोरिया की कंपनी है। वर्तमान में इतनी जो तरक्की ये कर गया साउथ कोरिया, ये जो है कैपिटलिस्ट इकोनॉमी था, इसी वजह से ये तरक्की कर गया और अमेरिका ने जो है इसको अपने प्रभाव में पूरी तरह से ले लिया। तो ये थी प्रभाव की बात या फिर विचारधारा की बात। मतलब अब तक कुल मिला के ये देश तो दोनों बन चुके थे, एक जो था वो रूस के प्रभाव में आकर बन गया था और दूसरा जो है वो अमेरिका के प्रभाव में आकर बन गया था। अब कहानी शुरू होती है इन दोनों के देश बनने के बाद। तो दोनों देशों को ऐसा लगने लगा आज़ादी के बाद कि हमें दोनों को ही आपस में, दोनों एक दूसरे के बारे में सोचते थे कि हमें बड़ा होना चाहिए, कि हम ज़्यादा ताकतवर हैं। अब ये ताकत की लड़ाई शुरू होती है तो उन्नीस सौ पचास के आसपास, मतलब उन्नीस सौ पचास के दशक में north korea के द्वारा एक हमला किया जाता है साउथ कोरिया के ऊपर। और हमला जो है इतना भीषण होता है कि north korea पूरी तरह से साउथ कोरिया के ऊपर कब्जा करने के लिए दौड़ जाता है। पूरी तरह से ये जो है पूरी ताकत के साथ हमला करता है और ये राजधानी जो है इसकी सियोल यहाँ तक पहुँच जाता है। साउथ कोरिया के सियोल पर भी आकर इनके द्वारा कब्जा कर लिया जाता है। अब ऐसी स्थिति में अमेरिका क्या करता है, अमेरिका आने के बाद साउथ कोरिया को युद्ध को शांत करा देता है। हालांकि युद्ध जो है वो दोनों विचारधाराओं के बीच में ही हो रहा है। कौन कौन सी विचारधाराएं, एक यू एस एस आर और दूसरा अमेरिका, मतलब US, US के प्रभाव वाला ये देश और यू एस एस आर के प्रभाव वाला ये देश। ये जो लड़ाई है दूसरे देशों के अंदर, इन दोनों देशों की, इसी को जो है शीत युद्ध का नाम दिया गया था। शीत युद्ध में के अंदर अमेरिका और रूस या फिर यू एस एस आर ने दोनों के ऊपर एक भी गोली नहीं चलाई, बल्कि पूरी दुनिया को इन्होंने युद्ध का मैदान बनाकर रख दिया। उम्मीद है साथियों ये कहानी आपको यहाँ तक पसंद आई हो। इसके बाद जो अमेरिका के द्वारा हम इस युद्ध को जो है शांत करा दिया गया। शांत कराने के बाद जो ज़मीन इसकी कब्जा कर ली गई थी north korea के द्वारा, इसको जो है north korea से ट्रीटी वगैरह साइन करवाने के बाद खाली करा लिया करा लिया गया, वापस से north korea को उसके एरिया के अंदर भेज दिया गया। अब इतना ही करना था, साउथ कोरिया जो है अमेरिका के पूरी तरह से पीछे दब गया। कर अब जो बोलते हैं कि एहसानों के तले दब जाना, साउथ कोरिया अमेरिका के एहसानों के तले दब गया और एहसानों के तले दबने के बाद इसने जो है ना ही अपनी कोई सेना डेवलप की और साथ ही साथ एक ट्रीटी हुआ करती थी। अमेरिका जो है एक संधि को फैलाता है जो कि है न्यूक्लियर हथियारों से बनाने के लिए कि न्यूक्लियर हथियार कौन से देश रखेंगे, उसको बोला जाता है एन पी टी, यानी कि न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी, मतलब कोई भी देश अपने पास न्यूक्लियर हथियार नहीं रहे रखेगा। इस संधि पर साउथ साइन किए गए साउथ कोरिया के द्वारा और साउथ कोरिया ने इसी वजह से कोई भी अपने पास अभी तक न्यूक्लियर वेपन डेवलप नहीं किया है। north korea प्रभाव वाला था रसिया का। रसिया जो है वो कहीं ना कहीं जब अमेरिका के द्वारा इसको छुड़ाया गया, इसकी जगह को छुड़ाया गया, तो रसिया जो है रसिया ने इसका साथ नहीं दिया गया। हालांकि ये भी एक साम्यवादी विचारधारा का देश था, लेकिन north korea को ये बात थोड़ी सी खटक गई, या फिर कहें कि ये एक आइसोलेट या फिर अकेलापन इसने महसूस किया और इसी वजह से north korea ने अपनी ताकत को अलग बढ़ाना शुरू किया। उम्मीद है साथियों ये north korea की और साउथ कोरिया की जो कहानी है, अमेरिका और का रूस का जो प्रभाव है, वर्तमान में देखें तो रूस का प्रभाव इतना ज़्यादा north korea पर देखने को नहीं मिलता है, बल्कि चाइना का एक बिगड़ैल बच्चा इसको बोला जाता है। जैसे कि चाइना ने इसको पूरी तरह से पाला हुआ है, एक ऐसा बच्चा जिसको कि आप यदि बोलते हैं कि पड़ोसी के जाकर पत्थर मार दे या फिर पड़ोसी की घंटी बजा दे, इस तरह के काम इसके द्वारा किए जाते हैं बड़ी ताकत के साथ। ये न्यूक्लियर, अब इनके द्वारा न्यूक्लियर ट्रीटी साइन कर ली गई थी, इन्होंने जो है कोई भी न्यूक्लियर वेपन डेवलप नहीं किया है, लेकिन इन्होंने जो है कोई ट्रीटी साइन नहीं की, अपनी न्यूक्लियर पावर जो है इन्होंने बढ़ानी शुरू कर दी थी। north korea ने अपनी न्यूक्लियर पावर बढ़ाई, इसको जो है न्यूक्लियर हथियार कहाँ से मिले, तो ये भी एक आश्चर्यजनक कहानी है। तो पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान ने इनको अपनी न्यूक्लियर इनको जो न्यूक्लियर संपन्न देश बनाया था north korea को, वो बनाया था पाकिस्तान ने। पाकिस्तान की बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है कि क्यों इसने जो है north korea को अपना जो है न्यूक्लियर ट्रीटी, न्यूक्ली न्यूक्लियर जो होता है पूरा फॉर्मूला बॉम्ब वगैरह बनाने का, वो सारा का सारा इनको बेच दिया था पाकिस्तान ने। और बदले में पाकिस्तान को क्या मिला, तो पाकिस्तान को मिसाइल की जो टेक्नोलॉजी है वो दी गई north korea के द्वारा। तो ये कहानी जो थी अब तक हमने जो है समझ ली कि किसका प्रभाव किसके ऊपर होता है। अब जो है चर्चा करते हैं वर्तमान के ऊपर कि अब जो है जो स्थिति बनी है दोस्तों के वाली कि सोलह जो इसके अंदर साउथ कोरिया के अंदर सोलह अमेरिका के अड्डे हैं वर्तमान में, सोलह अमेरिका के अड्डे होने के बावजूद भी ये जो है अपनी न्यूक्लियर पावर बनने की कोशिश कर रहा है और अमेरिका ने किस प्रकार से इसको दूध में से मक्खी की तरह निकालकर फेंक दिया। अब चर्चा पर आते हैं उसी की। तो जैसा कि हमने ब्रीफ में जाना था कि South Korea U S discuss nuclear exercise tension with North, मतलब इनके द्वारा जो बयान दिया गया था, यून जो हैं जो कि साउथ कोरिया के राष्ट्राध्यक्ष हैं, इनके द्वारा बयान दिया गया था एक अपने देश के अंदर कि साउथ कोरिया और US मिलकर कि हम दोनों साउथ कोरिया और US मतलब अमेरिका दोनों मिलकर न्यूक्लियर एक्सरसाइज करने की जो है बात डिस्कस कर रहे हैं कि हम दोनों जो है न्यूक्लियर जो परमाणु हमला या फिर परमाणु युद्धाभ्यास होता है इसको आपस में करेंगे, ऐसी बात बोली गई थी यून के द्वारा। अब जो बात आती है अमिड टेंशन्स विद नॉर्थ, मतलब नॉर्थ के साथ जो इनकी टेंशन्स हैं, नॉर्थ मतलब north korea के साथ जो इनकी टेंशन्स हैं, north korea आए दिन अपने द्वारा मिसाइल कभी जापान के ऊपर भेज देता है, जापान के पानी में फेंक देता है, जापान के ऊपर से अपनी मिसाइलें उड़ा देता है, साउथ कोरिया के ऊपर से अपनी मिसाइलें उड़ा देता है, इनके पानी के आसपास मिसाइल वगैरह वो फेंकता रहता है, मारता रहता है। तो ऐसी स्थिति में इनको जो है डर लगा हुआ है। तो इनके द्वारा एक बयान दिया गया अपने देश के लोगों को कुछ खुश करने के लिए या फिर अपने ऊपर विश्वास बढ़ाने के लिए कि हम और अमेरिका इतने अच्छे बेहतरीन दोस्त हैं कि हम जो है आपस में एक परमाणु युद्धाभ्यास करेंगे। बदले में क्या मिला इन्हें? बदले में जो है बाइडन बोल गए नो। बाइडन ने कर दिया साफ मना कि हम जो है कोई प्लान नहीं कर रहे हैं। Biden says U S not discussing nuclear exercise with South Korea. अब ये तो एक प्रकार से ऐसा हो गया जैसे कि दोस्त ने जो है एक दूसरे दोस्त को धोखा दे दिया हो, पूरी तरह से मना कर दिया हो। ऐसी ही बात हमें देखने को मिल रही है। Biden denies U S in talks on nuclear exercise with South Korea. Biden ने जो है साफ मना कर दिया, U S not discussing joint nuclear exercise. तमाम पूरी दुनिया के अखबारों के अंदर ये बात छा गई और एक देश जो एक देश का राष्ट्राध्यक्ष जो अपने देश के अंदर पूरी जनता के सामने बोल चुका है, पूरी दुनिया के सामने बोल चुका है कि अमेरिका और वो जो है एक मित्र हैं और परमाणु युद्धाभ्यास करने वाले हैं, और जब दूसरा देश मना कर देता है तो पूरी दुनिया के अंदर अपने देश के अंदर किस प्रकार की बेइज्जती हुई होगी इस राष्ट्राध्यक्ष की, या फिर साउथ कोरिया का जो हम आज मैटर डिस्कस कर रहे हैं इतनी डिटेल के अंदर, तो वो क्यों डिस्कस कर रहे हैं? क्योंकि इनको जो है अकेला छोड़ दिया गया अमेरिका के द्वारा। आप जो बात हम कह रहे थे कि अमेरिका की दोस्ती किसी के साथ होती है तो वो एंड में चलकर पछताता है, तो ये जो पछतावा फिलहाल इनको हो रहा है ये अपने आप में यही न्यूज़ जो है बनकर आ गया। U S and South Korea clash after Biden denies. U S America और साउथ कोरिया के बीच में जो है क्लैश हो गया, मतलब अब खबरें आ रही हैं कि लड़ाई या फिर मतभेद दोनों के अंदर हो गए, लड़ाई तो खैर क्या ही होगी, मतभेद दोनों के अंदर हो गए हैं। किस बात को लेकर कि बाइडन ने जो है मना कर दिया यून के क्लेम को, कि यून ने जो बात बोली थी उसको बाइडन ने कर दिया मना। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन ने कहा कि अमेरिका दक्षिण कोरिया के साथ संयुक्त परमाणु अभ्यास पर चर्चा नहीं कर रहा है। दक्षिण कोरिया के साथ संयुक्त परमाणु अभ्यास पर चर्चा करने से जुड़े सवाल पर बाइडन ने कहा नहीं, साफ बड़े शब्दों में कह दिया नहीं। अगर आप शायद उस वीडियो को सर्च करें इंटरनेट पर तो वो आपको मिलेगी, उसमें बाइडन साफ साफ एक बड़ा सा नो कहते हुए आपको दिखाई देंगे। बाइडन ने यह जवाब देकर अपने दक्षिण कोरियाई समकक्ष यून सुक येल के प्रस्ताव को एक प्रकार से खारिज कर दिया। यून ने समाचार पत्र जो है द चोसुल इल्बो के को एक साक्षात्कार दिया, उसमें कहा परमाणु हथियार अमेरिका के हैं, लेकिन योजना सू, सूचना साझाकरण और अभ्यास और प्रशिक्षण दक्षिण कोरिया तथा अमेरिका द्वारा संयुक्त रूप से किए जाने चाहिए, और अमेरिका ने इसके लिए इनके प्रस्ताव को पूरी तरह से ठुकरा दिया और मना कर दिया। इसके बाद तमाम बातें निकल कर आई, जो लोग होते हैं बीच में मध्यस्थता करने वाले, उनके बारे में बोला गया कि हम मतलब समझाने वाले एक लहजे के अंदर पूरी दुनिया के अंदर जो बेइज्जती साउथ कोरिया की हो रही है वो थोड़ा सा कम फील करे, तो इनके द्वारा बोला गया। ये व्यक्ति हैं विलियम गैलो, तो इनके द्वारा कुछ इस प्रकार की बातें बोली गई कि अमेरिका जो है उसके साथ ही युद्धाभ्यास करता है जो न्यूक्लियर संपन्न राष्ट्र होते हैं, और ऐसे में जो साउथ कोरिया है वो फिलहाल न्यूक्लियर संपन्न राष्ट्र नहीं है, तो ऐसी स्थिति में हम इनके साथ युद्धाभ्यास नहीं कर सकते। यही बात बाइडन के द्वारा बोली गई। ये बात की लीपापोती जो है इनके द्वारा की जा रही है। South Korea U S in talks over nuclear planning, ये इस तरह की खबरें जो लीपापोती की हैं या पहले की हैं वो सब की सब निकल कर आई हैं। अब चर्चा करते हैं कि क्या ऐसी बातें हैं कि साउथ कोरिया को आवश्यकता पड़ गई अपने पास न्यूक्लियर वेपन्स डेवलप करने की। तो North Korea Kim Jong Un, ये जो भैया है पगला वाला, इसकी बात करें तो ये जो है लगातार कहीं भी अपनी मिसाइलें मिसाइलें छोड़ता रहता है, चाहे न्यू ईयर हो, चाहे इसका बर्थडे हो, चाहे इसके पिताजी की बरसी हो, कोई भी कुछ भी काम होता है ये पटाखे पटाखे छोड़ने में विश्वास नहीं रखता, ये सीधे मारता है मिसाइलें। न्यू ईयर की अगर बात करें तो न्यू ईयर पर इसने जो है चार मिसाइलें मारी चौबीस घंटे के अंदर। इस, इस तरह से तो इसने जो है न्यू न्यू ईयर मनाया है, पूरी दुनिया को हैप्पी न्यू ईयर बोला है। चर्चा करते हैं इसकी कि क्या क्या इसकी हरकतें हैं। North Korea's Kim Jong Un orders new I C B M bigger nuclear arsenal amid tension, मतलब जो इनकी लड़ाई वगैरह चलती है पूरी दुनिया से, अमेरिका से भी ये ये जो है भैया ना तो अमेरिका से डरता है ना किसी दूसरे देश से ये डरता है, अपनी पूरी तैयारी रखता है, मिसाइल विसाइल पूरी तरह से डेवलप करके रखता है। तो जो इनकी टेंशन पूरी दुनिया से चलती हैं अमेरिका वगैरह से, उसके बीच में इसने ऑर्डर कर दिए हैं कि नई मिसाइल बनाओ। आई C B M, I C B M मतलब इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल, मतलब एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट पर मार कर दे ऐसी मिसाइल। हालांकि इन्होंने जो है मिसाइल पहले ही बना रखी है। कौन सी मिसाइल बना रखी है, मैप पर दोबारा से चलते हैं। यहाँ आप देख रहे हैं ये जो एरिया है जापान के बराबर में, ये north Korea साउथ कोरिया वाला, इनके द्वारा इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल ऐसी बना ली गई है कि ये जो पैसिफिक ओशन है पूरा का पूरा, अगर ये यहाँ से मिसाइल मारता है तो सीधे अमेरिका में जाकर मिसाइल गिरा देगा। इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक बड़ी बड़ी मिसाइलें तो इसने जो है अपने पास बनाकर पूरी तरह से रख ली हैं। तो ये जो टेंशन है सिर्फ जापान और साउथ कोरिया की नहीं है, बल्कि ये अमेरिका भी इससे टेंशन में रहता है। हम बेशक मजाक में आजकल इसका डिस्कशन करते हैं, लेकिन ये बहुत खतरनाक प्रकार का व्यक्ति है, इससे जो है बचना ज़्यादा बेहतर है। North Korea's Kim vows expansion, मतलब तमाम न्यूक्लियर की जो बातें हैं, न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने की जो बातें हैं, उनके अंदर इंक्रीज करने की, नए न्यूक्लियर बिल्डअप बनाने की इसके द्वारा बात की जा रही है। Kim Jong Un calls for exponential increase in North Korea nuclear arsenal amid threats from South, मतलब अमेरिका के द्वारा ये बात बोली, साउथ मतलब साउथ कोरिया, यू एस मतलब अमेरिका, अमेरिका और साउथ कोरिया से जो हमें खतरा है उसके चलते हम जो है पूरी तरह से अपना न्यूक्लियर जो हमारे वेपन्स हैं उनको हम अब और तेज़ी से डेवलप करेंगे। पूरी तरह से दुनिया के सामने ऐलान कर दिया गया है भैया के द्वारा कि इनके द्वारा, किम जोंग उनके द्वारा, कि हम अब नए साल में दो हज़ार तेईस के अंदर और ज़्यादा न्यूक्लियर टेस्ट करेंगे और ज़्यादा न्यूक्लियर वेपन्स बनाएंगे। पूरे खुलेआम ये बात बोल दी गई है। उत्तर कोरिया के नेता किम जोंग उन ने अपने देश के परमाणु शस्त्रागार का विस्तार करने और नई एवं अधिक शक्तिशाली अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल, मतलब बैलिस्टिक मिसाइल कौन सी, एक ऐसी मिसाइल जो कि पहले अंतरिक्ष के अंदर जाती है और फिर दोबारा से मार करती है पृथ्वी के ऊपर। एक होती है क्रूज मिसाइल जो कि सतह जो होती है पृथ्वी की उसी पे सीधे जाकर मार करती है। बैलिस्टिक मिसाइल मतलब एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट पर जाकर मार कर देने वाली बैलिस्टिक मिसाइल जो कि जिसके अंदर न्यूक्लियर वॉरहेड बना भरा जा सकता है। एक मिसाइल के अंदर अगर इसका जो आगे का पार्ट होता है इसके अंदर परमाणु हथियार भर के जो है दूसरे देश के ऊपर गिरा सकते हैं। इस प्रकार की मिसाइलें डेवलप करने की बात की जा रही है। उत्तर कोरिया ने रविवार सुबह एक और मिसाइल परीक्षण के साथ दो हज़ार तेईस की शुरुआत की। बड़ी खतरनाक शुरुआत इनकी रहती है। सरकारी इसके इनके जो अखबार है उसके मुताबिक किम ने कहा कि परमाणु हथियारों का बड़े पैमाने पर उत्पादन करना करने की ज़रूरत है। उन्होंने देश के परमाणु शस्त्रागार में तेजी से वृद्धि करने का आदेश भी दिया है। के सी एन ने कहा कि किम ने एक अन्य अंतर्महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल प्रणाली विकसित करने का निर्देश दिया है जिसका मकसद तेजी से जवाबी परमाणु हमला करना है। मतलब छोटी मोटी मिसाइलें जो होती हैं उन सब की चर्चा इनके द्वारा अब की नहीं जाती है। इनके द्वारा सीधे सीधे अब बैलिस्टिक मिसाइल, न्यूक्लियर मिसाइल, ये सारी की सारी बातें की जाती हैं। ये जो न्यू ईयर मनाया है मनाया है इन्होंने, वो मनाया है मिसाइलों के साथ में। चार मिसाइलें देकर मारी, पूरा अमेरिका जो है सन्नाटा हुआ रह गया। North Korea fires four ballistic missiles within twenty four hours. New year की ये बात है। न्यू ईयर पर जो है जो निकल कर आई एक जनवरी दो हज़ार तेईस की ये खबर है। तीन जो मिसाइल मारी थी वो रात में मारी थी और दूसरी अगली सुबह होते ही एक मिसाइल जो इनके द्वारा और मार दी गई। इस प्रकार से जो है इन्होंने मनाया है अपना न्यू ईयर। दक्षिण कोरिया की सेना ने कहा है कि रविवार को उत्तर कोरिया ने मध्य क्षेत्र में मिसाइल परीक्षण किया। जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ ने एक बयान में कहा कि मिसाइल करीब चार सौ किलोमीटर की दूरी तक गई और फिर कोरियाई प्रायद्वीप तथा जापान के बीच जल क्षेत्र में गिर गई। मतलब ऊंचाई में गई है चार सौ किलोमीटर। अगर इसको ऊंचाई की जगह इसका थोड़ा सा पाथ वैसा कर दिया जाता, पैराबोलिक थोड़ा सा पाथ कम कर दिया जाता, तो ये सीधे सीधे दूसरी जगह चार सौ किलोमीटर चली जाती और जो गिरी जाकर वो गिरी जापान और कोरियाई प्रायद्वीप, कोरियाई पेनिनसुला जो है उसके बीच में जल में जाकर गिर पड़ी। दो हज़ार बाईस के आखिरी दिन दागी बैलिस्टिक मिसाइल हैं। दो हज़ार बाईस का जो आखिरी दिन था, मतलब न्यू ईयर इनके द्वारा मनाया जा रहा था। बयान में इस प्रक्षेपण को गंभीर उकसावे वाला कदम बताया गया है जो कोरियाई प्रायद्वीप की शांति और सुरक्षा को नुकसान पहुंचा सकता है। ये सारी बातें जो हैं अखबारों के द्वारा की जाती हैं, लेकिन किम जोंग उन पर किसी प्रकार का कोई प्रभाव देखने को नहीं मिलता है। इससे पहले शनिवार को उत्तर कोरिया ने अपने पूर्वी जल क्षेत्र की ओर कम दूरी की तीन बैलिस्टिक मिसाइल दागी थी। दक्षिण कोरिया ने इसकी जानकारी दी थी। दक्षिण कोरिया क्यों डर रहा है, उम्मीद है आपको अब पूरी तरह से बात समझ में आ गई हो। जो सोलह जगह पर अमेरिका के ठिकाने हैं उनसे अब तक क्या हासिल हुआ, पूरी दुनिया जो है साउथ कोरिया से जवाब मांग रही है। In growing arms frenzy North Korea launches nearly seventy missiles in two thousand twenty two. लगभग सत्तर मिसाइल जो है दागी गई दो हज़ार बाईस में इनके द्वारा। थोड़ा सा ग्राफ देख लेते हैं आज। तो इनके जो पिताजी हुआ करते थे किम जोंग इल, इनके द्वारा कुछ इस प्रकार से मिसाइलें दागी जाती थी और ये जो आए हैं इनके पुत्र किम जोंग उन, इनके द्वारा जो मिसाइलें दागी गई हैं दो हज़ार पंद्रह और से तमाम टाइमलाइन आप देख सकते हैं और दो हज़ार बाईस में ये ग्राफ जो है यहाँ तक पहुँच चुका है। इतनी मिसाइलें जो हैं इनके द्वारा बुरी तरह से दागी गई हैं दो हज़ार बाईस के अंदर, इससे भी ज़्यादा हम मिसाइलें दागेंगे दो हज़ार तेईस के अंदर, ऐसी बात बोली गई है इनके द्वारा। उम्मीद है आज का सेशन आपको ये पसंद आ रहा होगा। तमाम तरह की जो मिसाइलें हैं, जो मिसाइलें दागी गई हैं ना, उसमें से कौन कौन सी, S R B M, M M R B M, I R B M, मतलब ये तमाम बैलिस्टिक मिसाइलें हैं अलग अलग तरह की, I C B M inter continental ballistic missile, ये सारी की सारी तमाम तरह की मिसाइलें जो यहाँ अलग अलग कलर के माध्यम से आप देख रहे हैं, ये तमाम तरह की हर तरह की मिसाइलें जो हैं बेझिझक इनके द्वारा लगातार दागी जाती रहती हैं। किम जोंग ने रिकॉर्ड तोड़ मिसाइल परीक्षण किए। जापान के रक्षा मंत्रालय ने के ने जो है इस खबर पर मोहर लगाई है। उत्तर कोरिया ने मिसाइलें ऐसे वक्त पर दागी जब कुछ दिन पहले दक्षिण कोरिया ने उस पर पाँच ड्रोन भेजने का आरोप लगाया था। मतलब क्या हुआ था कि north korea ने दक्षिण साउथ कोरिया जो था उसके ऊपर अपने पांच ड्रोन जो है पांच ड्रोन उड़ा दिए थे। अब ऐसी स्थिति में अमेरिका की सेना यहाँ पर रहती है, लेकिन वो भी कुछ नहीं कर पाई और इनके पास अपना कोई, साउथ कोरिया के पास अपना कोई ऐसा सिस्टम नहीं है जो कि इन ड्रोन्स वगैरह को मारकर गिरा सके। इसी वजह से जो है साउथ कोरिया परेशान है कि अमेरिका हमें अब दे क्या देगा। उन्होंने अमेरिका की तरफ दोस्ती बढ़ाने के दोस्ती का हाथ बढ़ाने के बजाय खुलकर धमकियां दी हैं। जब भी बात होती है कि अमेरिका से आप शांति समझौता कर लीजिए, तो शांति समझौता दूर की बात, उनके द्वारा धमकी दे दी जाती है। सबसे पहले जो धमकी दी जाती है साउथ कोरिया को तबाह कर देंगे और दूसरी धमकी जापान को तबाह कर देंगे। क्यों? क्योंकि साउथ कोरिया के अंदर अमेरिका की सेना घुसकर बैठी हुई है और दूसरा जो देश है वो है जापान, जिसके जिसके अंदर अमेरिका की सेना पूरी तरह से घुसकर बैठी हुई है। इन दोनों की रक्षा की जिम्मेदारी अमेरिका ने ली थी और किस प्रकार की रक्षा रक्षा की जिम्मेदारी ली है आज सेशन के एंड में आप शायद ये बात समझ सकते हैं। उत्तर कोरिया लगातार अमेरिका और दक्षिण कोरिया की दोस्ती और सैन्य संयुक्त सैन्य अभ्यासों को कोरिया प्रायद्वीप पर शांति के लिए खतरा बता रहा है। इस प्रकार की बातें जो है वो निकल कर आई हैं। North Korea Kim Jong Un accuse U S of creating a military bloc like Asian version of NATO. मतलब कुल मिलाकर जो अमेरिका के द्वारा इनकी हरकत, अमेरिका के द्वारा जो अपनी सैन्य गतिविधियां बढ़ाई जा रही हैं इनके द्वारा, तो इनका द्वारा कहा जा रहा है कि एशिया के एशिया के लिए एक नाटो की तरह ये जो है लगातार बढ़ते जा रहे हैं। सरकारी समाचार एजेंसी कोरियन सेंट्रल न्यूज़ के मुताबिक किम ने हाल में बैठक में कहा कि वे मानव इतिहास में अप्रत्याशित तौर पर उत्तर कोरिया को अलग थलग करने और दबाने पर लगे हुए हैं। कौन? अमेरिका जो है वो उत्तर कोरिया को दबाने के प्रयास में लगा हुआ है। उन्होंने कहा कि मौजूदा हालात को देखते हुए सैन्य ताकत को मजबूत करने के लिए दोगुने प्रयास करने की ज़रूरत है, जो उत्तर कोरिया की संप्रभुता, सुरक्षा और मौलिक हितों की सुरक्षा की गारंटी है। इस प्रकार की जो बातें हैं तमाम वो आपके साथ आज साझा करने की कोशिश की गई। किम जोंग ने आरोप लगाया कि दक्षिण कोरिया अविवेक अविवेकपूर्ण तरीके से, मतलब दक्षिण कोरिया जो नीचे वाला है उस पर जो आरोप लगाया है वो है कि ये जो है अविवेकपूर्ण तरीके से खतरनाक हथियारों के निर्माण पर तुला हुआ है और उत्तर कोरिया के साथ खुले तौर पर युद्ध की तैयारी का ढिंढोरा पीट रहा है। मतलब कुल मिला के इनके द्वारा कहना है कि साउथ कोरिया जो है वो इनको उकसा रहा है, वो कह रहा है कि उसकी साउथ कोरिया की वजह से इन्हें जो है अपने वेपन्स डेवलप करने पड़ेंगे।
किम जोंग ने कहा परमाणु हथियारों का बड़े पैमाने पर उत्पादन करने की जरूरत है। उन्होंने देश के परमाणु शस्त्रागार में तेजी से वृद्धि करने का आदेश भी दिया। इस प्रकार की बातें सेशन के शुरू के में ही हम हमारे द्वारा आपको बताई गई थी। South Korea sends drones to Kim Jong Un air space, जो ड्रोन भेजे गए थे ये उसकी कहानी है। north korea ने साउथ कोरिया के एयर स्पेस के ऊपर ड्रोन भेज दिए थे। साउथ कोरिया अनवेल्स जो ड्रोन वगैरह है उनके बारे में जो कुछ बातें इनके बीच में लगातार चलती रहती हैं वो सब हो रही हैं। Japan unveils record defence budget amid regional security fears. अब चर्चा करते हैं थोड़ी सी जापान की। इसकी north korea की तो हमने साउथ कोरिया की चिंताएं तो हमने देख ली, अब जापान की जो चिंताएं हैं वो भी सेम बिल्कुल ऐसी ही हैं जैसी north korea की हैं। हालांकि जापान की जो चिंताएं हैं वो साउथ कोरिया से पहले की हैं। जापान ने जो है अपना जो है डिफेंस बजट में बहुत तेज़ी से वृद्धि की है। जापान अपनी सेना का निर्माण करने वाला है और वो भी चाहता है कि वो अत्याधुनिक हथियारों से लैस हो। क्यों? क्योंकि अमेरिका इनका अमेरिका का जो विश्वास है, इनके अमेरिका के ऊपर जो इनका विश्वास है वो अब टूटता हुआ नजर आ रहा है। अमेरिका और किसी भी देश की दोस्ती, चाहे वो जापान एंड अमेरिका हो, जापान प्लस अमेरिका हो, जापान प्लस US हो या फिर वो साउथ कोरिया प्लस US हो, इनकी दोनों की दोस्ती में सिर्फ एक ही चीज़ अमेरिका के द्वारा चाही जाती है कि अमेरिका जो है वो रहेगा टॉप पर, अमेरिका बनेगा सुपर पावर और बाकी सब दोस्त जो हैं इसके वो बोलेंगे जय अमेरिका जय अमेरिका। इतनी बात जो है अमेरिका के द्वारा की जाती है। लेकिन आने वाले समय में तमाम दुनिया जो है वो बढ़ती जा रही है। आने वाले समय में सबसे बड़ा खतरा यदि कोई देश जो है अमेरिका के लिए बनकर उभर सकता है तो वो है चाइना। हालांकि हम किसी भी प्रकार से चाइना का सपोर्ट बिल्कुल नहीं करते हैं, लेकिन चाइना की अर्थव्यवस्था जिस प्रकार से बढ़ रही है, आने वाले समय में हो सकता है चाइना जो है अमेरिका को सारी मामलों में पीछे छोड़ना शुरू कर दे। उम्मीद है आज का सेशन आपको साथियों पसंद आया हो। अगर ये सेशन आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना और अपने साथियों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।